आज हम बनाने वाले हैं दिल्ली के फ़ेमस मटर कुलचे। हम जो मटर बनाने वाले हैं, वो होंगे बिल्कुल दिल्ली स्टाइल, बहुत ही चटपटे और मसालेदार। इसके साथ ही मैं आपको एक इंस्टेंट अचार की रेसिपी भी बताऊँगी, जो मटर के साथ खाने को दिया जाता है। साथ ही घर पर कुलचे बनाने की बहुत ही आसान रेसिपी भी बताऊँगी, जिससे कि आप कुछ ही मिनटों में बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी कुलचे बना पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले डेढ़ कप सूखे मटर सात से आठ घंटे के लिए पानी में भिगो देंगे। ये देखिए हमारे मटर भीग कर फूल गए हैं। अब हम पहले वाले पानी को निकाल देंगे और मटर को प्रेशर कुकर में डाल लेंगे। फिर इसमें फ्रेश पानी डाल देंगे। पानी बहुत ज़्यादा ना डालें। अब इसमें वन फोर टी स्पून हल्दी और हाफ़ टी स्पून नमक डाल देंगे। फिर इन्हें मिक्स कर लेंगे। अब इसका ढक्कन लगाकर इसे गैस पे रख देंगे। इसमें तीन से चार सीटियाँ लगाकर इसे अच्छे से गला लें। चलिए तब तक हम कुलचे का डो लगा लेते हैं। इसके लिए हम एक बड़े बोल में दो कप मैदा लेंगे। फिर इसमें वन टीस्पून नमक डालेंगे, वन टीस्पून चीनी powder, one teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda. ये मैंने फोर टेबलस्पून दही लिया है और ये है वन टेबलस्पून देसी घी। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चलिए अब इसे गूंद लेते हैं। थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे और इसका सॉफ्ट डो लगा लेंगे। खूब अच्छे से गूंद कर इसे सॉफ्ट कर लेंगे। ये देखिए हमारा डो तैयार हो गया है। अब इस पर ऑयल का हाथ लगाकर इसे एक से डेढ़ घंटे के लिए ढक के रख देंगे। चलिए तब तक हम मटर के लिए एक चटपटा सा इंस्टेंट अचार बना लेते हैं, जो कि छोले कुलचे वाले हमको साथ में खाने के लिए देते हैं। इसके लिए मैंने 10 से 12 हरी मिर्चें ले ली हैं, जिनको बीच से स्लिट लगाकर अलग कर लिया है। और अब हम अचार के लिए एक मसाला तैयार करेंगे। इसके लिए एक बोल में वन टीस्पून चाट मसाला डालेंगे, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून नमक डालकर इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे और टू टेबलस्पून सरसों का तेल डालकर इसको गर्म कर लेंगे। फिर इसमें तैयार किया हुआ मसाला डाल देंगे और इसको चला लेंगे। फिर कटी हुई हरी मिर्च डालकर दो मिनट के लिए भून लेंगे। हमारा इंस्टेंट हरी मिर्च का अचार तैयार है। चलिए अब हम मटर चेक कर लेते हैं। ये देखिए, हमारे मटर बहुत अच्छे से गल गए हैं। अब हम इन मटर को किसी मैशर से या कड़छी की बैक साइड से थोड़ा सा मैश कर लेंगे। अब हम मटर में डालने के लिए एक सीक्रेट मसाला बनाएँगे, जिसको डालने से आपके मटर में भी वैसा ही टेस्ट आएगा जैसे कि रोड साइड वाले ठेले पर आता है। इसके लिए हम एक बोल में डालेंगे हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून चाट मसाला, वन टीस्पून गरम मसाला, वन टीस्पून भुना जीरा पाउडर। अब इन सबको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारा सीक्रेट मसाला तैयार हो गया है। अब हम मटर को एक भगोने में निकाल लेंगे और इमली का पानी डालेंगे। ये मैंने हाफ़ कप इमली को गर्म पानी में भिगोकर तैयार किया है। ये आप अपनी पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। अब हम डालेंगे हरी चटनी। इसको मैंने हरा धनिया, पुदीना, अदरक और हरी मिर्ची डालकर तैयार किया है। इस चटनी को डालने से मटर का स्वाद बहुत ही मज़ेदार आता है। इसको और इमली के पानी को स्किप ना करें। अब डालेंगे बारीक कटा टमाटर। थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए रख लेते हैं। थोड़ा सा बारीक कटा प्याज, दो बारीक कटी हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक का लच्छा और अब डालेंगे वही सीक्रेट मसाला जो कि ठेले वाले डालते हैं। इसको देखते ही आपका भी खाने का मन हो रहा होगा। ये बहुत ही चटपटा और स्ट्रीट स्टाइल बनकर तैयार होता है। थोड़ा सा इमली का पानी हम और डालेंगे।
और एक नींबू का रस। बारीक कटा हरा धनिया डालकर इन सबको मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हमारे चटपटे स्ट्रीट स्टाइल मटर तैयार हो गए हैं। चलिए अब हम कुलचे की तैयारी भी कर लेते हैं। सबसे पहले हम डो चेक कर लेते हैं। ये देखिए, ये फूल गया है और कितना सॉफ्ट भी है। अब हम इसके बॉल्स बना लेंगे और इनको इस तरीके से अंदर की तरफ मोड़ते हुए स्मूथ बॉल बना लेंगे। इसी तरह से सारे आटे की बॉल्स बनाकर रेडी कर लेंगे। ये देखिए, हमने सारी बॉल्स तैयार कर ली हैं। अब चकले पर थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसे ग्रीस कर लेंगे। फिर एक बॉल लेंगे और इसे ओब्लॉन्ग शेप में इस तरह से बेल लेंगे। आप चाहे तो गोल शेप में भी बना सकते हैं। फिर ऊपर की साइड पर थोड़ा पानी लगाएंगे। पानी ज़्यादा नहीं लगाना है। ये देखिए, ये कलौंजी है, इसको मैं थोड़ा सा इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दूंगी और थोड़ा सा बारीक कटा हरा धनिया भी। फिर इसको हल्का सा बेलन से बेल लेंगे, जिससे कि ये सब इसके ऊपर अच्छे से चिपक जाएं। इसी तरह से हम सारे कुलचे तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैंने ये तीन कुलचे तैयार कर लिए हैं। अब मैं इनको सेक करके दिखा देती हूँ। इसके लिए हम एक तवा लेंगे और इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। कुलचे की उल्टी साइड पर थोड़ा सा पानी लगा देंगे। फिर वही साइड तवे पर डाल दें। कुलचे के आसपास थोड़े पानी के छींटे डाल दें। और इसको एक लिड से कवर कर दें। गैस की फ्लेम लो रखें। एक मिनट बाद इसे पलट लें और फिर से थोड़े से पानी के छींटे कुलचे के आसपास डालकर इसे कवर कर दें।
ये देखिए, हमारा एक कुलचा तैयार हो गया है। इसी तरह से हम सारे कुलचे सेक लेंगे। ये देखिए, हमारे कुलचे अभी हाफ़ डन हो गए हैं। इस स्टेज पर आप इन कुलचों को एक एयर टाइट कंटेनर में रखकर तीन से चार दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। चलिए अब हम कुलचे भी बटर में सेक लेते हैं। इसके लिए हम तवा गरम करेंगे और कुलचों के ऊपर बटर लगाएँगे और इनको उलट पलट करके सेक लेंगे। देखिए कितने सॉफ्ट और टेस्टी कुलचे बनकर तैयार हुए हैं। घर पर कितनी आसानी से कुछ ही मिनटों में ये बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम स्वाद अनुसार काला नमक डालेंगे। काला नमक डालते समय इस बात का ध्यान रखें कि हमने मटर बॉईल करते समय भी नमक डाला था और जो ग्रीन चटनी डाली थी उसमें भी नमक था। गर्मा गर्म कुलचों को देखकर आपके मुँह में भी पानी आ गया होगा। तो फिर देर किस बात की, आप भी खाइए और खिलाइए दिल्ली के फेमस मटर कुलचे। आपको ये रेसिपी कैसी लगी? अच्छी लगी तो रेसिपी को लाइक शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे कि आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।